जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 जनवरी 2021 के कुम्भ राशिफ़ल के बारे में और जानेंगे कुम्भ राशि से संबंधित लोगों के ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होगा और इन परिवर्तन से आपके कैरियर, व्यापार, व्यवसाय, शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। सबसे पहले जानेंगे आज का पंचांग कैसा रहेगा। 19 जनवरी 2021 शुक्ल पक्ष का मंगलवार का दिन होगा। षष्ठी तिथि सुबह 11 बजे तक रहेगी। इसके बाद सप्तमी तिथि शुरू हो जाएगी। शिव योग शाम छह बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद सिद्ध योग शुरू हो जाएगा। उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र सुबह नौ बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। फिर रेवती नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव मकर राशि में विराजमान होंगे और चंद्रदेव मीन राशि में विराजमान होंगे। और आज का राहु काल का समय शाम तीन बजकर दस मिनट से शाम चार बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। तो इस दौरान कोई शुभ अथवा मांगलिक कार्य ना करें। और आज का अभिजीत मुहूर्त यानी शुभ समय दोपहर बारह बजकर दस मिनट से दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। इस दौरान आप अपने शुभ अथवा मांगलिक कार्य कर सकते हैं जो कि आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। दोस्तों, आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है कि हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर दें और बराबर में जो बेल का बटन है उसे दबा दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचेगा आप तक सबसे पहले। तो दोस्तों, बात करते हैं आज के कुम्भ राशिफ़ल के बारे में। तो आपके परिवार का कोई सदस्य या कोई मित्र आपको निराश कर सकता है, आपके सामने कोई परेशानी खड़ी कर सकता है। तो गुस्से में आकर आप शायद आप उन्हें डांट भी सकते हैं, लेकिन अच्छा होगा कि आप उन्हें प्यार से समझाएं और गुस्से पर काबू रखें। उनको सजा देने की बजाय प्यार से समझाना बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, तभी उन्हें अपनी गलती का एहसास भी होगा। आपको काम करने और पढ़ने के लिए ऐसी जगह ढूंढनी होगी जहां किसी तरह का कोई व्यवधान ना हो और आपका ध्यान आसानी से अपनी जिम्मेदारियों से भटक सकता है। अगर आज आप अपना ध्यान केंद्रित रखेंगे तो आप देखेंगे कि आप अपने लिए कुछ अच्छा कर पाने में कामयाब होंगे। और दोस्तों, आप देखेंगे कि आप अपना आर्थिक लक्ष्य पाने के लिए ये जो दिन है ये बहुत शुभ है, तो इस दिन का पूरा इस्तेमाल करें। इस मौके को हाथ से ना जाने दें। आप केवल ध्यान रखें कि आपके सामने जो काम है उसे आप समय से पहले पूरा कर लें। इसके लिए जरूरी है कि आप पॉजिटिव सोचें, आशावादी बनें और धैर्य से काम लें। आपकी रास्ते में कोई रोड़ा आएगा तो वो आप अपने हौसले से, अपनी मेहनत लगन से उसे पार कर पाएंगे। ठीक ढंग से की गई प्लानिंग और सही मौके की बदौलत आपके व्यवसायिक सपने अवश्य पूरे होंगे। इससे आप अपने किसी सहकर्मी की भी मदद ले सकते हैं। इससे आपका आत्मसम्मान भी बढ़ेगा और समय रहते अपने आर्थिक लक्ष्य को पूरा भी करने में कामयाब होंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी।
व्यापार में मुनाफा आज कई व्यापारियों के चेहरे पर खुशी ला सकता है। दोस्त और करीबी लोग मदद के लिए आपकी ओर हाथ बढ़ाएंगे। अचानक हुई रोमांटिक मुलाकात आपके लिए उलझन पैदा कर सकती है, तो थोड़ा सावधान रहने की भी आवश्यकता है। कामकाज के मामले में आज आपकी आवाज पूरी तरह सुनी जाएगी। छात्र छात्राओं को अपने काम को कल पर नहीं टालना चाहिए। आपको जब भी खाली समय मिले अपने काम को समय पर पूरा कर लें। ऐसा करना आपके लिए फायदेमंद होगा। आज के दिन कुछ भी करने के लिए अपने साथी पर दबाव न डालें, अन्यथा आपके दिलों में दूरियां आ सकती हैं। बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य पर भी थोड़ा सा ध्यान दें, खान पीन पर ध्यान रखें और व्यायाम करें। धन संपत्ति में अच्छी बढ़ोतरी होगी, परिवार में खुशहाली होगी, प्रेम आदि में संबंध मजबूत होंगे, व्यवसाय में भी अच्छी बढ़ोतरी होगी और दाम्पत्य जीवन खुशहाल होगा। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब, शेयर व लाइक अवश्य करें। जय माता दी दोस्तों।